मर्कुस रचित सुसमाचार अध्याए एक से सोला अध्याए एक यूहना बपतिस्मा देने वाले का प्रचार एक परमेश्वर के पुत्र येश्यु मसीह के सुसमाचार का आरंब दो जैसा यशाया भविश्यद वक्ता की पुस्तक में लिखा है देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भीजता हूँ जो तेरे लिए मार्क सुधारेगा तीन जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है कि प्रभू का मार्क तैयार करो और उसकी सड़के सीधी करो चार युहना आया जो जंगल में बपतिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मनफिराव के बपतिस्मा का प्रचार करता था पांच सारे यहुदिया प्रदेश के और यरुशलिम के सब रहने वाले निकाल कर उसके पास गए और अपने पापों को मानकर यर्दन नदी में उससे बपतिस्मा लिया चेह युहना उूट के रोम का वस्त्र पहिने और अपनी कमर में चमडे का कर्टिबंध बांदे रहता था तथा टिड्डिया और वन मधू खाया करता था साथ और यह प्रचार करता था मेरे बाद वह आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योग्य नहीं की जुक कर उसके जूतों का बंद खोलूं आठ में ने तो तुम्हें जल से बपतिस्मा दिया है पर वह तुम्हें पवित्र आत्मा से बपतिस्मा देगा लीशू का बपतिस्मा और परीक्षा नौव उन दिनों में लीशू ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहनना से बपतिस्मा लिया दस और जब वह जल से निकल कर उपर आया तो तुरंट उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कबूतर के समान अपने उपर उतरते देखा ग्यारह और यह आकाशवानी हुई तू मीरा प्रिय पुत्र है तुझ से मैं प्रसन हूँ बारह तब आत्मा ने तुरंट उसको जंगल की ओर भेजा तेरह जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की और वह वन पशुओं के साथ रहा और स्वर्गदूत उसकी सेवा करते रहे लीशु के सेवाकार्य का आरंब 14 युहना के पकड़वाय जाने के बाद लीशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया पंद्रह और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज्य निकट आ गया है मन फिराव और सुसमाचार पर विश्वास करो मच्छवों का बुलाया जाना सोलर गलील की जील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंकि वे मच्छवे थे सत्रह लीश्व ने उनसे कहा मेरे पीछे आओ मैं तुमको मनुश्यों के मच्छवे बनाऊंगा अठारा वे तुरंट जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए उननीस कुछ आगे बढ़कर उसने जबदी के पुत्र याकूब और उसके भाई यूहनना को नाव पर जालों को सुधारते देखा बीस उसने तुरंट उन्हे बुलाया और वे अपने पिता जबदी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे हो लिए बुष्टात्माग्रस्ट व्यक्ति को चंगा करना 21 तब वे कफर्नहूम में आये और वह तुरंट सबत के दिन आराधनाले में जाकर उबदेश करने लगा 22 और लोग उसके उबदेश से चकित हुए क्यूंकि वह उन्हें शास्त्रियों के समान नहीं परंतु अधिकारी के समान उबदेश देता था 23 उसी समय उनके आराधनाले में एक मनुष्य था जिसमें एक अशुधा आत्मा थी 24 उसने चिल्ला कर कहा ये लीशु नास्री हमें तुझ से क्या काम क्या तू हमें नश्ट करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तू कौन है 25 लीशु ने उसे डांट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा 26 तब अशुधा आत्मा उसको मरोड कर और बड़े शब्द से चिल्ला कर उसमें से निकल गई 27 इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए आपस में वाद विवाद करने लगे यह क्या बात है यह तो कोई नया उगदेश है वह अधिकार के साथ अशुधा आत्माओं को भी आग्या देता है और वे उसकी आग्या मानती हैं 28 और उसका नाम तुरंट गलील के आसपास के सारे प्रदेश में फैल गया बहुत से बीमारों को चंगा करना 29 और तुरंट आराधनाले में से निकल कर याकूब और युहना के साथ शमौन और अंद्रियास के घर आया 30 शमौन की सास्च्वार से पीवित थी और उन्होंने तुरंट उसके विशे में उससे कहा 31 तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़के उसे उठाया और उसका ज्वार उतर गया और वह उनकी सेवा टहल करने लगी 32 संध्या के समय जब सूर्य डूब गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें जिनमें दुश्टात्माएं थी उसके पास लाए 33 और सारा नगर द्वार पर एकर्था हुआ 34 उसने बहुतों को जो नाना प्रकार की बीमारियों से दूद, खी थे, चंगा किया, बहुत सी दुश्टात्माओं को निकाला और दुश्टात्माओं को बोलने न दिया, क्यूंकि वे उसे पहचानती थी एकांत में येश्यू का प्रार्थना करना 35 भोर को दिन निकलने से बहुत पहले, वह उठकर निकला, और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा 36 तब शमौन और उसके साथी उसकी खोज में गये 37 जब वह मिला, तो उससे कहा, सब लोग तुझे ढूंड रहे हैं 38 उसने उनसे कहा, आओ, हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाएं, कि मैं वहां भी प्रचार करूं, क्योंकि मैं इसी लिए निकला हूं 49 अतह वह सारे गलील में उनके आरागनलेयों में जा जाकर प्रचार करता और दुष्टात्माओं को निकालता रहा कोड के रोगी को चंगा करना 40 एक कोडी उसके पास आया, उससे विनती की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, यदि तू चाहे तो मुझे शुधा कर सकता है 41 उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया, और उसे चूकर कहा, मैं चाहता हूं तू शुधा हो जा 42 और तुरंट उसका कोड जाता रहा, और वर शुधा हो गया 43 तब उसने उसे चिता कर तुरंट विदा किया, 44 और उससे कहा, देख, किसी से कुछ मत कहना परंटु जाकर अपने आपको याजक को दिखा, और अपने शुधा होने के विशे में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चड़ा की उन पर गवाही हो 45 परंटु वह बाहर जाकर इस बात का बहुत प्रचार करने और यहां तक फैलाने लगा की इश्यू फिर खुलम खुला नगर में न जा सका, परंटु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चारों और से लोग उसके पास आते रहे अध्याय दो, लक्वे के रोगी को चंगा करना एक कई दिन के बाद वह फिर कफरनहूं में आया और सुना गया की वह घर में है दो फिर इतने लोग इकठा हुए की द्वार के पास भी जगह नहीं थी और वह उन्हें वचन सुना रहा था तीन और लोग एक लक्वे के रोगी को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आये चार परंतु जब वे भीड के कारण उसके निकट ना पहुँच सके तो उन्होंने उस छट को जिसके नीचे वह था खोल दिया और जब वे उसे उधेर चुके तो उस खाट को जिस पर लक्वे का रोगी पड़ा था लग्का दिया पांच लिश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस लक्वे के रोगी से कहा ये पुत्र तेरे पापक्षमा हुए चह तब कई शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे साथ यह मनुष्य क्यूं ऐसा कहता है यह तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ो और कौन पापक्षमा कर सकता है आठ येश्वर ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने-पने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उनसे कहा तुम अपने-पने मन में यह विचार क्यूं कर रहे हो नौ सहज क्या है क्या लखे के रोगी से यह कहना की तेरे पापक्षमा हुए या यह कहना की उठ अपनी खाट उठा कर चल फिर दस परंतु जिससे तुम जान लो की मनुश्य के पुत्र को पृत्वी पर पाक्षमा करने का भी अधिकार है उसने उस लक्वे के रोगी से कहा ग्यारह मैं तुझ से कहता हूँ उठ अपनी खाट उठा कर अपने घर चला जा बारह वह उठा और तुरंत खाट उठा कर सब के सामने से निकल कर चला गया इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे हमने ऐसा कभी नहीं देखा लेवी का बुलाया जाना तेरा वह फिर निकाल कर जील के किनारे गया और सारी भीर उसके पास आई और वह उन्हें उपदेश देने लगा चौदा जाते हुए उसने हलफी के पुत्र लेवी को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले और वह उठकर उसके पीछे हो लिया पंद्रह जब वह उसके घर में भोजन करने बैठा तब बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी लीशू और उसके चेलों के साथ भोजन करने बैठे क्यूंकि वह बहुत से थे और उसके पीछे हो लिये थे सोला शास्त्रियों और फरीसियों ने यह देखकर कि वह तो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भूजन कर रहा है उसके चेलों से कहा वह तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाता पीता है सत्रह येशु ने यह सुनकर उनसे कहा, भले चंगों को वैद्य की आवश्यक्ता नहीं, परंतु बीमारों को है, मैं धर्मियों को नहीं, परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ उपवास का प्राश्ण 18 युहना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, अता उन्होंने आकर उससे यह कहा, युहना के चेले और फरीसीयों के चेले क्यूं उपवास रखते हैं, परंतु तेरे चेले उपवास नहीं रखते 19 येश्यू ने उनसे कहा, जब तक दूल्हा बरातियों के साथ रहता है, क्या वे उपवास कर सकते हैं? अता जब तक दूल्हा उनके साथ है, तब तक वे उपवास नहीं कर सकते 20 परंतु वे दिन आएंगे जब दूलहा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उप्वास करेंगे 21 कोरे कपड़े का पैवंद पुराने वस्तर पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वह पैवंद उसमें से कुछ खीच लेगा, अर्थात नया, पुराने से, और वह पहले से अधिक फट जाएगा 22 नय दाखरस को पुरानी मशिकों में कोई नहीं रखता, नहीं तो दाखरस मशिकों को फार देगा, और दाखरस और मशिके दुनों नश्ठ हो जाएगी, परन्तु नया दाखरस नई मशिकों में भरा जाता है सबत का प्रभू 23 ऐसा हुआ कि वह सबत के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे 24 तब फरीसियों ने उससे कहा देख ये सबत के दिन वह काम क्यूं करते हैं जो उचित नहीं 25 उसने उनसे कहा क्या तुमने यह कभी नहीं पड़ा की जब दावत को आवश्यकता हुई और जब वह और उसके साथी भूखे हुए तब उसने क्या किया था 26 उसने कैसे अब्यातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भीट की रोटियां खाई जिसका खाना याजकों को छोड़ो और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथीयों को भी दी 27 तब उसने उनसे कहा सबत का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है ना कि मनुष्य सबत के दिन के लिए 28 इसलिए मनुष्य का पुत्र सबत के दिम का भी स्वामी है अध्याय तीन सूखे हाथ वाले मनुष्य को चंगा करना एक वह फिर आराधनाले में गया, वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था दो और वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे की देखें वह सबत के दिन उसे चंगा करता है की नहीं तीन उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा, बीच में खड़ा हो चार और उनसे कहा, क्या सबत के दिन भला करना उचित है या बुरा करना, प्राण को बचाना या मारना पर वे चुप रहे पांच उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर, उनको ख्रोध से चारों और देखा और उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया चेह तब फरीसी बाहर जाकर तुरंथ हैरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नष्ट करें भीर का लीश्यू के पीछे हो लेना साथ लिश्यू अपने चेलों के साथ जील की और चला गया और गलील से एक बड़ी भीर उसके पीछे हो ली आठ और यहुदिया और यरूशलिम और इदुमिया और यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीर यह सुनकर की वह कैसे अचमभे के काम करता है उसके पास आई नौ उसने अपने चेलों से कहा भीर के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे ताकि वे मुझे दबा न सकें दस क्योंकि उसने बहुतों को चंगा किया था इसलिए जितने लोग रोब ग्रस्ट थे उसे चुने के लिए उस पर गिरे पड़ते थे ग्यारह अशुधा आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिल्ला कर कहती थी कि तू परमेश्वर का पुत्र है बारह और उसने उन्हें बहुत चिताया कि मुझे प्रगट न करना बारह प्रेरितों की नियुक्ती तेरह फिर वह पहाड पर चड़ गया और जिन्हें वह चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास आए चौदह तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वह उन्हें भेजे कि वे प्रचार करें पंद्रह और दुष्टात माउं को निकालने का अधिकार रखें सोलह वे ये हैं शमॉन जिसका नाम उसने पत्रस रखा सत्रह और जब्दी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहना जिनका नाम उसने बुहनर गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा अठारह और अंध्रियास और फिलिप्पुस और बर्तुल्मे और मत्ती और थोमा और हलफी का पुत्र याकूब और तद्दे और शमॉन कनानी उन्नीस और यहुदा इसकर्योती जिसने उसे पकड़वा भी दिया लीशू और बालजबूर बीस तब वह घर में आया और ऐसी भी रिकठी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके 21 जब उसके कुटुम्बियों ने यह सुना तो वे उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि वे कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है 22 शास्त्री भी जो यरुशिलिम से आये थे यह कहते थे उसमें शैतान है और वह दुष्टात्माओं के सरदार की सहाइता से दुष्टात्माओं को निकालता है 23 इसलिए वह उन्हें पास बुलाकर उनसे द्रिश्टांतों में कहने लगा शैतान कैसे शैतान को निकाल सकता है 24 यदी किसी राज्य में फूट पड़े तो वह राज्य कैसे स्थिर रह सकता है पच्छीस और यदी किसी घर में फूट पड़े तो वह घर कैसे स्थिर रह सकेगा 26 इसलिए यदी शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वह कैसे बाना रह सकता है उसका तो अंथी हो जाता 27 परंतु कोई मनुश्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल नहीं लूट सकता जब तक कि वह पहले उस बलवन्त को बांध न ले और तब उसके घर को लूट लेगा 28 मैं तुमसे सच कहता हूं कि मनुश्यों की संतान के सब पाप और निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी 29 परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद्ध निंदा करे वह कभी भी क्षमा ना किया जाएगा वरन वह अनंत पाप का अपरादी ठहरता है 30 क्योंकि वे यह कहते थे कि उसमें अशुद्धा आत्मा है 31 तब उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा 32 भीर्ड उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे डूंदते हैं 33 उसने उन्हें उत्तर दिया मेरी माता और मेरे भाई कौन है 34 और उन पर जो उसके आसपास बैठे थे द्रिश्टी करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये है 35 क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले वहीं मेरा भाई और बहिन और माता है अध्याए 4 बीज बोने वाले का द्रिश्टांत एक वह फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीर उसके पास इकठी हो गई कि वह जील में एक नाव पर चड़कर बैठ गया और सारी भीर भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही दो और वह उन्हें द्रिश्टांतों में बहुत सी बाते सिखाने लगा और अपने उपदेश में उनसे कहा तीन, सुनो एक बोने वाला बीज बोने निकला चार बोते समय कुछ मारक के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया पांच कुछ पत्रिली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिटी न मिली और गहरी मिटी न मिलने के कारण जल दुगाया छे और जब सूर्य निकला तो जल गया और जड़ना पकड़ने के कारण सूख गया साथ कुछ जड़ियों में गिरा और जड़ियों ने बढ़कर उसे दबा दिया और वह फालना लाया आठ परंतु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा और वह उगा और बढ़कर फलवंथ हुआ और कोई तीस गुना, कोई साथ गुना और कोई सो गुना फल लाया नौ तब उसने कहा, जिसके पास सुनने के लिए कान हो, वह सुन ले द्रिश्टांतों का उद्देश दस जब वह अकेला रह गया, तो उसके साथियों ने उन बारह समेट उससे इन द्रिश्टांतों के विशय में पूछा ग्यारह उसने उनसे कहा, तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है, परंतु बाहरवालों के लिए सब बाते द्रिश्टांतों में होती है बारह इसलिए कि, वे देखते हुए देखें और उन्हें सुझाई न पढ़े और सुनते हुए सुने भी और न समझें, ऐसा न हो कि वे फिरें और क्षमा किये जाएं बीज बोने वाले द्रिश्टांत की व्याख्या तेरह फिर उसने उनसे कहा, क्या तुम यह द्रिश्टांत नहीं समझते तो फिर और सब द्रिश्टांतों को कैसे समझोगे चौदा बोने वाला वचन बोता है पंद्रह जो मार्ग के किनारे के हैं जहां वचन बोया जाता है ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंट आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है 16 वैसे ही जो पत्रिली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंट आनन्से ग्रहन कर लेते हैं 17 परंतु अपने भीतर जर्ण रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश या उपद्रव होता है तो वे तुरंथ ठोकर खाते हैं 18 जो जाडियों में बोए गए ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना 19 और संसार की चिंता और धन का धोखा और अन्य वस्तूओं का लोब उन में समा कर वचन को दबा देता है और वह निश्फल रह जाता है 20 और जो अच्छी भूमी में बोए गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं 21 उसने उनसे कहा क्या दिये को इसलिए लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए 22 क्योंकि कोई वस्तूचिपी नहीं परंतु इसलिए है कि प्रगट हो जाए और ना कुछ गुप्त है पर इसलिए है कि प्रगट हो जाए 23 यदि किसी के सुनने के कान हो तो वह सुन ले 24 फिर उसने उनसे कहा चौकस रहो की क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा 25 क्योंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा उगने वाले बीज का दृष्टांत 26 फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज शीटे 27 और रात को सोए और दिन को जागे और वह बीज ऐसे उगे और बड़े की वह न जाने 28 प्रिथवी आप से आप फाल लाती है पहले अनकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना 29 परंतु जब दाना पक जाता है तब वह तुरंथ हसिया लगाता है क्योंकि कटनिया पहुँची है राई के दाने का दृष्टांत 31 पर उसने कहा हम पर्मीश्वर के राज्य की उत्मा किस से दे और किस दृष्टांत से उसका वर्नन करें 31 पर राई के दाने के समान है जब भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है 32 पर अंतु जब बोया गया तो उपकर सब साखपात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी छाया में बसेरा कर सकते हैं 33 वह उन्हें इस प्रकार के बहुत से द्रिश्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था 34 और बिना द्रिश्टांत कहे वह उनसे कुछ भी नहीं कहता था परन्तु एकांत में वह अपने निच चेलों को सब बातों का अर्थ बताता था आंधी को शांत करना 35 उसी दिन जब सांच हुई तो उसने चेलों से कहा आओ हम पार चलें 36 और वे भीर को छोड़कर जैसा वह था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावे थी 37 तब बड़ी आंधी आई और लेहरे नाव पर यहां तक लगी कि वह पानी से भरी जाती थी 38 पर वह आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा हे गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नश्ट हुए जाते हैं 49 तब उसने उठकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत्रे थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया 40 और उनसे कहा तुम क्यों दरते हो क्या तुम्हें अब तक विश्वास नहीं 41 वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले यह कौन है कि आंधी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं अध्याए 5 बुष्टात्मा ग्रस्ट व्यक्ति को चंगा करना एक वे जील के पार गिरासेनियों के देश में पहुँचे दुजब वह नाव पर से उतरा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें अशुध आत्मा थी कबरों से निकाल कर उसे मिला तीन वह कबरों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था चार क्योंकि वह बार-बार बेडियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेडियों के टुकड़े टुकड़े कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था पांचवर लगाता रात दिन कब्रों और पहाडों में चिल्लाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था चैवर यीशु को दोर ही से देख कर दोड़ा उसे प्रणाम किया साथ वर उंचे शब्द से चिल्ला कर कहा ही यीशु परंप्रधान परमेश्वर के पुत्र मुझे तुझ से क्या काम मैं तुझे परमेश्वर की शपत देता हूं कि मुझे पीरा न दे आठ क्योंकि उसने उससे कहा था है अशुध्ध आत्मा इस मनुश्य में से निकला नौ उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने उससे कहा मेरा नाम से ना है क्योंकि हम बहुत हैं दस और उसने उससे बहुत विनती की हमें इस देश से बाहर न भेज ग्यारह वहां पहाड पर सुरों का एक बड़ा जुन्द चर रहा था बारह उन्होंने उससे विनती करके कहा हमें उन सुरों में भेज दे की हम उनके भीतर जाएं तेरा हता उसने उन्हें आग्या दी और अशुद्ध आत्मा निकल कर सुरों के भीतर पैक देई और जुन्द जो कोई दो हजार का था कड़ाडे पर से जपट कर जील में जा पड़ा और डूब मरा चौदा उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गावों में समाचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए पंद्रह लीश्यू के पास आकर वे उसको जिसमें दुष्टात माए थी अर्थात जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहिने और सचेत बैठे देखकर डर गए सोलह देखने वालों ने उसका जिसमें दुष्टात माए थी और सुरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया सत्रह तब वे उससे विनती करके कहने लगे कि हमारी सीमा से चला जा अठारह जब वह नाव पर चड़ने लगा तो वह जिसमें पहले दुष्टात माए थी उससे विनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे 19 परंतु उसने उसे आग्या ना दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये हैं 20 वर जाकर दिकापुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि येशू ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किये और सब लोग चंभा करते थे याईर की मृत पुत्री और एक रोगी स्थ्री 21 जब येशू फिर नाव से पार गया तो एक बड़ी भीर उसके पासे कठी हो गई वर जील के किनारे ही था कि बाइस याईर नामक आराधनाले के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पावों पर गिरा तेईस और यह कहकर उससे बहुत विनती की मेरी छोटी बेटी मरने पर है तू आकर उस पर हाथ रख की वह चंगी होकर जीवित रहे 24 तब वह उसके साथ चला और बड़ी भीर उसके पीछे हो ली यहां तक की लोग उस पर गिरे पड़ते थे 25 एक स्त्री थी जिसको 12 वर्ष से लहु बहने का रोग था 26 उसने बहुत वैद्यों से बड़ा दू, ख़ उठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी उसे कुछ लाब ना हुआ था परंतु और भी रोगी हो गई थी 27 वह लिश्यू की चर्चा सुनकर भीर में उसके पीछे से आई और उसके वस्त्र को चूलिया 28 क्योंकि वह कहती थी, यदी मैं उसके वस्त्र ही को चूलूंगी, तो चंगी हो जाऊंगी 29 और तुरंत उसका लहू बहना बंध हो गया, और उसने अपनी देह में जान लिया कि मैं उस बीमारी से अच्छी हो गई हूँ 31 उसके चेलों ने उससे कहा, तु देखता है कि भीर तुझ पर गिरी पड़ती है, और तु कहता है कि किसने मुझे चूआ 32 तब उसने उसे देखने के लिए जिसने यह काम किया था, चारों ओर द्रिष्टी की 33 तब वह स्त्री यह जानकर कि मेरी कैसी भलाए हुई है, डर्ती और कांपती हुई आई और उसके पावों पर गिरकर उससे सब हाल सच-सच कह दिया 34 उसने उससे कहा, पुत्री, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है, कुशल से जा और अपनी इस बीमारी से बची रहे 35 वह यह कही रहा था कि आराधनाले के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा, तेरी बेटी तो मर गई, अब गुरू को क्यूं दू, खर देता है 36 जो बातवे कह रहे थे, उसको यह इश्यू ने अनसुनी करके आराधनाले के सरदार से कहा, मत दर, केवल विश्वास रख उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा, 49 तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा, तुम क्यूं हला मचाते और रोते हो, लड़की मरी नहीं, परंतु सो रही है 40 वे उसकी हसी करने लगे, परंतु उसने सब को निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों के साथ भीतर, जहां लड़की पड़ी थी, गया 41 और लड़की का हाथ पकड़कर उससे कहा, तलीता कुमी, जिसका अर्थ है, हे लड़की, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ 42 और लड़की तुरंत उठकर चलने फिरने लगी, क्यूंकि वह 12 वर्ष की थी, इस पर लोग बहुत चकित हो गए 43 फिर उसने उन्हें चिताकर आग्यादी की यह बात कोई जानने न पाए और कहा, इसे कुछ खाने को दो अध्याय छे, नासरत मी लीश्यू का अनादर एक वहां से निकल कर वह अपने देश में आया, और उसके चेले भी उसके पीछे गए दो सबत के दिन वह आराधनाले में उगदेश करने लगा, और बहुत से लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे, इसको यह बाते कहां से आ गई यह कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है, कैसे सामर्थे के काम इसके हाथों से प्रगट होते हैं तीन क्या यह वही बढ़ाई नहीं, जो मर्यम का पुत्र और याकूब, योसिस, यहुदा और शमौन का भाई है क्या उसकी बहिने यहां हमारे बीच में नहीं रहती, इसलिए उन्होंने उसके विशय में ठोकर खाए चार लीश्यू ने उनसे कहा, भविश्य द्वक्ता का अपने देश, और अपने कुटुम, और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता पांच वह वहां कोई सामर्थ्य का काम ना कर सका, केवल थोड़े से बीमारों पर हाथ रख कर उन्हें चंगा किया चेह वर उसे उनके अविश्वास पर आश्चर्य हुआ और वर चारों और के गावों में उपदेश करता फिरा बारह प्रेरितों का भीजा जाना साथ उसने बारहों को अपने पास बुलाया और उन्हें दो-दो करके भीजने लगा और उन्हें अशुद्धा आत्माओं पर अधिकार दिया आठ उसने उन्हें आग्या दी, मार्ग के लिए लाठी छोड़ो और कुछ न लो, न तो रोटी, न जोली, न बटुए में पैसे, न परंतु जूतियां पहिनो और दो-दो कुर्ते न पहिनो दसवर उसने उनसे कहा, जहां कहीं तुम किसी घर में उतरो, तो जब तक वहां से विदाना हो तब तक उसी घर में ठहरे रहो ग्यारह जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुनें, वहां से चलते ही अपने तलवों की धूल ज़ार डालों की उन पर गवाही हो बारह तब उन्होंने जाकर प्रचार किया की मन फिराओ, तेरह और बहुत सी दुष्टात्माओं को निकाला, और बहुत से बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की हत्या चौदर हेरोदेस राजा ने भी उसकी चर्चा सुनी, क्योंकि उसका नाम फैल गया था, और उसने कहा, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला मरे हुँ में से जी उठा है इसलिए उससे ये सामर्थे के काम प्रगट होते है पंद्रह अन्य लोगों ने कहा, यह लिया है 17 हेरोदेस ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरोदियास के कारण, जिससे उसने विवाह कर लिया था, लोगों को भेज कर यूहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रिह में डाल दिया था 18 क्योंकि यूहन्ना ने हेरोदेस से कहा था, अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं 19 इसलिए हेरोदियास उससे बैर रखती थी और यह चाहती थी कि उसे मरवा डाले, परंतु ऐसा ना हो सका 20 क्योंकि हेरोदेस यूहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था, और उससे बचाए रखता था, और उसकी बाते सुनकर बहुत घबराता था, पर आनन से सुनता था 21 ठीक आफसर आया जब हेरोदेस ने अपने जन दिन में अपने प्रधानों और सेनापतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए भोज किया 22 तो हेरोदेस की बेटी भीतर आई और नाचकर हेरोदेस को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसन किया तब राजा ने लड़की से कहा तू जो चाहे मुझसे मांग मैं तुझे दूँगा 23 और उससे शपत खाए मैं अपने आधे राजय तक जो कुछ तू मुझसे मांगेगी मैं तुझे दूँगा 24 उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा मैं क्या मानबून वह बोली युहना बपतिस्मा देने वाले का सिर 25 वह तुरंट राजा के पास भीतर आई और उससे विनती की मैं चाहती हूँ कि तू अभी युहना बपतिस्मा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंदवा दे 26 तब राजा बहुत उदास हुआ परंटु अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे तालना न चाहा 27 अतह राजा ने तुरंट एक सिपाही को आग्या देकर भीजा कि उसका सिर काट लाए 28 उसने जेल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक थाल में रखकर लाया और लड़की ने अपनी मा को दिया 29 यह सुनकर यूहना के चेले आए और उसके शव को ले गए और कब्र में रखा प्रेरितों की वापसी और एकांतवास तीस प्रेरितों ने यीश्यू के पास इकठ्थे होकर, जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था, सब उसको बताया 31 उसने उनसे कहा, तुम आप अलग किसी एकांस्थान में चल कर थोड़ा विश्राम करो क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे, और उन्हें खाने का अफसर भी नहीं मिलता था 32 इसलिए वे नाव पर चड़कर, सुनसान जगह में अलग चले गए 5,000 पुरुश्यों को खिलाना 33 बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया, और सब नगरों से एकठे होकर वहां पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुँचे 34 उसने उतर कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया, क्योंकि वे उन भीडों के समान थे, जिनका कोई रखवाला न हो और वह उन्हें बहुत सी बाते सिखाने लगा 35 जब दिन बहुत धल गया, तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे, यह सुनसान जगह है, और दिन बहुत धल गया है 36 उन्हें विदाकर की चारों और के गावों और बस्तियों में जाकर, अपने लिए कुछ खाने को मोल लें 37 उसने उत्तर दिया, तुम ही उन्हें खाने को दो उन्होंने उससे कहा, क्या हम सो दीनार की रोटिया मोल लें, और उन्हें खिलाएं 38 उसने उनसे कहा, जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं उन्होंने मालूम करके कहा, पांच और दो मचली भी 49 तब उसने उन्हें आ गया दी की सब को हरी घास पर पांती पांती से बैठा दो 40 वे 100-100 और 50-50 करके पांती पांती बैठ गए 41 उसने उन 5 रोटियों को और 2 मचलियों को लिया और स्वर्ब की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियों तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसे और वे 2 मचलियां भी उन सब में बांट दी 42 सब खाकर त्रिप्थ हो गए 43 और उन्होंने टुकडों से 12 टोकरियां भर कर उठाई और कुछ मचलियों से भी 44 जिन्होंने रोटियां खाई वे 5,000 पुरुष थे लीशू का पानी पर चलना 45 तब उसने तुरंट अपने चेलों को नाव पर चड़ने के लिए विवश किया कि वे उससे पहले उस पार बैचसेदा को चले जाएं जब तक कि वह लोगों को विदा करे 46 उन्हें विदा करके वह पहार पर प्रार्थना करने को गया 47 जब सांच हुई तो नाव जील के बीच में थी और वह अकिला भूमी पर था 48 जब उसने देखा कि वे खेते-खेते घबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरुद्ध थी तो रात के चोथे पहर के निकटवर जील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था 49 परंतु उन्होंने उसे जील पर चलते देखकर समझा की भूत है और चिल्ला उठे 50 क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे पर उसने तुरंत उनसे बाते की और कहा धार्जबाध हो, मैं हूँ, दरो मत 51 तब वह उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे 52 वे उन रोटियों के विशय में न समझे थे क्योंकि उनके मन कठोर हो गए थे 53 वे पार उतर कर गन्नेसरत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाए 54 जब वे नाव पर से उत्रे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर 55 आसपास के सारे देश में दोड़े और बीमारों को खाटों पर डाल कर जहां जहां समाचार पाया की वह है वहां वहां लिये फिरे 56 और जहां कहीं वह गाओं नगरों या बस्तियों में जाता था लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उससे विनती करते थे कि वह उन्हें अपने वस्तर के आचलही को छू लेने दे और जितने उसे चूते थे सब चंगे हो जाते थे एक तब फरीसी और कुछ शास्त्री जो यरूशलिम से आये थे उसके पास इकठा हुए दो और उन्होंने उसके कुछ चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना धोय हाथों से रोटी खाते देखा तीन क्यूंकि फरीसी और सब यहुदी पूरवजों की परंप्रा पर चलते हैं और जब तक भली भाती हाथ नहीं धुलेते तब तक नहीं खाते चार और बजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते और बहुत सी अन्यब आते हैं जो उनके पास मानने के लिए पहुँचाए गई हैं जैसे कटोरों और लोटों और तामबे के बरतनों को धोना मांजना पांच इसलिए उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे चेले क्यूं पूर्वजों की परंप्राओं पर नहीं चलते और बिना धोय हाथों से रोटी खाते हैं चे उसने उनसे कहा यशायाह ने तुम कप्टियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग घोटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझ से दूर रहता है साथ ये वियर्थ मेरी उपासना करते हैं क्योंकि मनुश्यों की आग्याओं को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं आठ क्योंकि तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनुश्यों की रीतियों को मानते हो 9 उसने उनसे कहा तुम अपनी परंप्राओं को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो 10 क्यूंकि मूसा ने कहा है अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वह अवश्य मार डाला जाए 11 परंटु तुम कहते हो कि यदी कोई अपने पिता वा माता से कहे जो कुछ तुझे मुझसे लाग पहुंच सकता था वह कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका 12 तो तुम उसको उसके पिता वा उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते तेरह इस प्रकार तुम अपनी परंप्राओं से, जिन्हें तुमने ठेहराया है, परमेश्वर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो मनुश्य को अशुध्ध करने वाली बाते 14 तब उसने लोगों को अपने पास बुलाकर उनसे कहा, तुम सब मेरी सुनो और समझो 15 ऐसी कोई वस्तु नहीं जो मनुश्य में बाहर से समाकर उसे अशुध्ध करे, परंतु जो वस्तुएं मनुश्य के भीतर से निकलती हैं, वे ही उसे अशुध्ध करती हैं 16 यदी किसी के सुनने के कान हों तो सुन ले 17 जब वह भील के पास से घर में गया, तो उसके चेलों ने इस द्रिश्टांत के विशय में उससे पूछा 18 उसने उनसे कहा, क्या तुम भी ऐसे ना समझ हो, क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुश्य के भीतर जाती है, वह उसे अशुध्ध नहीं कर सकती 19 क्योंकि वह उसके मन में नहीं, परंतु पेक में जाती है और संदास में निकल जाती है यह कहकर उसने सब भूजन वस्तुओं को शुध ठहराया 20 फिर उसने कहा जो मनुश्य में से निकलता है वहीं मनुश्य को अशुध्ध करता है 21 क्योंकि भीतर से अर्थात मनुश्य के मन से बुरे बुरे विचार, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्ट्रीगमन, बाइसलोब, दुष्टता, छाल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मूर्खता निकलती है 23 ये सब बुरी बाते भीतर ही से निकलती हैं और मनुश्य को अशुध्ध करती है 24 फिर वह वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया, और एक घर में गया और चाहता था कि कोई न जाने, परंतु वह छिपना सका 25 और तुरंत एकस्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुध्धा आत्मा थी, उसकी चर्चा सुनकर आई, और उसके पावों पर गिरी 26 यह युनानी और सुरुफिनी की जाती की थी, उसने उससे विनती की की मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे 27 उसने उससे कहा, पहले लड़कों को त्रिप्थ होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है 28 उसने उसको उत्तर दिया, सच है प्रभू, तो अभी कुत्ते भी तो मेज की नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं 29 उसने उससे कहा, इस बात के कारण चली जा, दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है 30 उसने अपने घर आकर देखा की लड़की खाट पर पढ़ी है, और दुष्टात्मा निकल गई है 31 फिर वह सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिकापुलिस से होता हुआ गलेल की जील पर पहुँचा 32 लोगों ने एक बहिरे को जो हकला भी था, उसके पास लाकर उससे विनती की की अपना हाथ उस पर रखे 33 तब वह उसको भीर से अलग ले गया, और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली, और थूपकर उसकी जीब को छुआ 34 और स्वर्प की ओर देखकर राह भरी, और उससे कहा, इपफितह अर्थात, खुल जा, 35 उसके कान खुल गए, और उसकी जीब की गांट भी खुल गई, और वह साफ साफ बोलने लगा 36 तब उसने उन्हें चिताया की किसी से न कहना, परंतु जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे 37 वे बहुत ही आश्चर्य में होकर कहने लगे, उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है, वह भहिरों को सुनने की और बूंबों को बोलने की शक्ती देता है अध्याय आठ, 4000 लोगों को खिलाना एक उन दिनों में जब फिर बड़ी भीर हिकत्थी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था, तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा दो, मुझे इस भीर पर तरस आता है, क्योंकि यह तीन दिन से बराबर मेरे साथ है, और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं तीन यदी में उन्हें भूखा घर भेजदून, तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगे, क्योंकि इन में से कोई-कोई दूर से आये हैं चार उसके चेलों ने उसको उत्तर दिया, यहां जंगल में इतनी रोटी कोई कहां से लाए कि यह त्रिप्थ हो पांच उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं उन्होंने कहा, साथ, चेह तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी और वे साथ रोटियां ली और धन्यवाद करके तोड़ी और अपने चेलों को देता गया कि उनके आगे रखें और उन्होंने लोगों के आगे पर उस दिया साथ उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी, उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी आठफे खाकर त्रिप्थ हो गए और चेलोंने शेश टुकडों के साथ टोकरे भरकर उठाए नौर और लोग चार हजार के लगभग थे, तब उसने उनको विदा किया, दस और वह तुरंत अपने चेलों के साथ नाव पर चड़कर दल्मनूता प्रदेश को चला गया फरीसियों द्वारा स्वर्गिय चिन्ह की मांग ग्यारह फिर फरीसी आकर उससे वाद विवाद करने लगे और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वर्गिय चिन्ह मांगा बारह उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा, इस समय के लोग क्यूं चिन्ह ढूंदते हैं मैं तुम से सच कहता हूं कि इस समय के लोगों को कोई चिन्ह नहीं दिया जाएगा तेरा और वह उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चड़ गया और पार चला गया फरीसियों और हैरोदेस का खमीर 14 चले रोटी लेना भूल गये थे और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी 15 उसने उन्हें चिताया, देखो, फरीसियों के खमीर और हैरोदेस के खमीर से चौकस रहो 16 वे आपस में विचार करके कहने लगे, हमारे पास रोटी नहीं है 17 यह जानकर लीश्यों ने उनसे कहा, तुम क्यूं आपस में यह विचार कर रहे हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते, क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है 18 क्या आँखे रखते हुए भी नहीं देखते, और कान रखते हुए भी नहीं सुनते और क्या तुम्हें समरण नहीं 19 की जब मैंने 5000 के लिए 5000 रोटी तोड़ी थी तो तुमने टुकड़ों की कितनी टोकरियां भरकर उठाई उन्होंने उससे कहा, 12 टोकरियां 20 और जब 4000 के लिए 7 रोटियां थी तो तुमने टुकड़ों के कितने टोकरे भरकर उठाई थे उन्होंने उससे कहा, 7 टोकरे 21 उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते बैचसेदा में एक अंधे को चंगा करना 22 वे बैचसेदा में आए, और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे विनती की की उसको चुए 23 वह उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गाउख के बाहर ले गया और उसकी आंखों में थूखकर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है 24 उसने आंख उठा कर कहा, मैं मनुश्यों को देखता हूँ वे मुझे चलते हुए पेडों जैसे दिखाई देते हैं 25 तब उसने दोबारा उसकी आंखों पर हाथ रखे और अंधे ने ध्यान से देखा वह चंगा हो गया और सब कुछ साफ साफ देखने लगा 26 उसने उससे यह कहकर घर भेजा इस गाव के भीतर पाव भी न रखना पत्रस का येशू को मसीह स्वीकार करना 27 येशू और उसके चेले कैसरिया फिलिप्पी के गावों में चले गए मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा लोग मुझे क्या कहते हैं 28 उन्होंने उत्तर दिया युहन्ना बपतिस्मा देने वाला पर कोई-कोई अलिया और कोई-कोई भविश्यदवक्ताओं में से एक भी कहते हैं 29 उसने उनसे पूछा परंतु तुम मुझे क्या कहते हो पत्रस ने उसको उत्तर दिया तू मसी है 30 तब उसने उन्हें चिताकर कहा कि मेरे विश्य में यह किसी से न कहना अपनी मृत्यू के विश्य यीश्यू की भविश्यदवानी 31 तब वह उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के पुत्र के लिए अवश्य है कि वह बहुत दू, खह उठाए और पुर्निय और प्रधान याजिक और शास्त्री उसे तुच्छ समझ कर मार डालें और वह तीन दिन के बाद जी उठे 32 उसने यह बात उनसे साफ साफ कहें दी इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जिड़कने लगा 33 परंतु उसने फिरकर अपने चेलों की ओर देखा और पत्रस को जिड़क कर कहा हे शेतान, मेरे सामने से दूर हो क्यूंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है येश्यू के पीछे चलने का अर्थ 34 उसने भीर को अपने चेलों समेथ पास बुलाकर उनसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वह अपने आपे से इंकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले 35 क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा पर जो कोई मेरे और सुसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वह उसे बचाएगा 36 यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा 37. मनुश्य अपने प्रान के बदले क्या देगा 38. जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाती के बीच मुझ से और मेरी बातों से लजाएगा मनुश्य का पुत्र भी जब वह पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा तब उससे भी लजाएगा बदल गया तीन और उसका वस्तर ऐसा चमकने लगा और यहां तक उजजवल हुआ कि पृत्वी पर कोई धोबी भी वैसा उजजवल नहीं कर सकता चार और उन्हें मुसा के साथ अलियाह दिखाई दिया वे लीश्य के साथ बाते करते थे पांच इस पर पत्रस ने येश्यू से कहा हे रब्बी हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मुसा के लिए और एक अलियाह के लिए चह क्योंकि वह न जानता था कि क्या उत्तर दे इसलिए कि वे बहुत डर गए थे साथ तब एक बादल ने उन्हें चालिया और उस बादल में से यह शब्द निकला यह मेरा प्रिय पुत्र है इसकी सुनो आठ तब उन्होंने एकाएक चारों और द्रिश्टी की और लिश्टी को छोड़ अपने साथ और किसी को न देखा नौ पहाड से उतरते समय उसने उन्हें आग्या दी कि जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हो में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वह किसी से न कहना दस उन्होंने इस बात को समरन रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे मरे हो में से जी उठने का क्या अर्थ है ग्यारह और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यूं कहते हैं कि अलिया का पहले आना अवश्य है बारह उसने उन्हें उत्तर दिया, अलिया सच्मुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा, परंतु मनुष्य के पुत्र के विशे में यह क्यूं लिखा है कि वह बहुत दूग, खा उठाएगा और तुच्छ गिना जाएगा तेरह परंतु में तुमसे कहता हूँ, कि अलिया तो आ चुका और जैसा उसके विशे में लिखा है, उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया बुष्टात्माग्रस्ट बालक को चंगा करना 14 जब वह चेलों के पास आया, तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीर लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे है 15 उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे, और उसकी और दोड़कर उसे नमस्कार किया 16 उसने उनसे पूछा, तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो 17 भीर में से एक ने उसे उत्तर दिया, हे गुरू, मैं अपने पुत्र को, जिसमें गुंगी आत्मा समाई है, तेरे पास लाया था 18 जहां कहीं वह उसे पकड़ती है, वहीं पटक देती है, और वह मुँँ में फेन भर लाता, और दांक पीसता, और सूखता जाता है मैंने तेरे चेलों से कहा कि वह उसे निकाल दे, परंतु वह निकाल न सके 19 यह सुनकर उसने उनसे उत्तर देके कहा, हे अविश्वासी लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा और कब तक तुम्हारी से हुँगा, उसे मेरे पास लाओ, 20 तब वे उसे उसके पास ले आए, और जब उसने उसे देखा, तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोड़ा, और वह भूमी पर गिरा, और मुँँ से फेन बहाते हुए लोटने लगा 21 उसने उसके पिता से पूछा, इसकी यह दशा कब से है, उसने कहा, बचपन से, 22 उसने इसे नश्ट करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया, परन्तु यदी तू कुछ कर सके, तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर 23 यश्यू ने उससे कहा, यदी तू कर सकता है, यह क्या बात है, विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है 24 बालत के पिता ने तुरंत गिलगिला कर कहा, हे प्रभू, मैं विश्वास करता हूँ, मेरे अविश्वास का उपाईकर 25 जब यश्यू ने देखा कि लोग दोड़कर भीर लगा रहे हैं, तो उसने अशुद्ध आत्मा को यह कह कर डाटा, हे गुंगी और बहिरी आत्मा, मैं तुझे आग्या देता हूँ, उसमें से निकल आओ, और उसमें फिर कभी प्रवेश्व न करना 26 तब वह चिलाकर और उसे बहुत मरोड कर, निकल आई, और बालक मरा हुआसा हो गया, यहां तक की बहुत लोग कहने लगे की वह मर गया 27 परंतु यश्यू ने उसका हाथ पकड़के उसे उठाया, और वह खड़ा हो गया 28 जब वह घर में आया, तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा, हम उसे क्यूं न निकाल सके 29 उसने उनसे कहा, यह जाती बिना प्रार्थना किसी और उपाय से नहीं निकल सकती अपनी मृत्यू के विशय इश्यू की पुनः भविश्यद्वानी 30 फिर वे वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे वह नहीं चाहता था कि कोई जाने, 31 क्योंकि वह अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था मनुश्य का पुत्र, मनुश्यों के हाथ में पकरवाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वह मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा 32 पर यह बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उससे पूछने से डरते थे सबसे बड़ा कौन 33 फिर वे कफरनहूं में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा, रास्ते में तुम किस बात पर विवाद कर रहे थे 34 फिर चुप रहे, क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में यह वाद विवाद किया था कि हम में से बड़ा कौन है 35 तब उसने बैट कर बारहों को बुलाया और उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे, तो सबसे छोटा और सब का सेवक बने 36 और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया, और उसे गोद में लेकर उनसे कहा, 37 जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है, वह मुझे ग्रहन करता है, और जो कोई मुझे ग्रहन करता, वह मुझे नहीं, वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है। जो विरोध में नहीं वह पक्ष में। 38 तब युहन्ना ने उससे कहा, हे गुरू, हमने एक मनुष्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हम उससे मना करने लगे, क्योंकि वह हमारे पीछे नहीं हो लेता था। 49 येश्यू ने कहा, उसको मत मना करो, क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ्य का काम करे, और जल्दी से मुझे बुरा कह सके, 40 क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं, वह हमारी ओर है। 41 जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो तो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वह अपना प्रतिफल किसी रीती से नखोएगा। 42 जो कोई इन छोटों में से जो मुझे पर विश्वास करते हैं, किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला यह है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वह समुद्र में डाल दिया जाए। 45 यदी तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल। तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक की आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं। 44 यदी तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल। 48 जहां उनका कीरा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। 49 क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। 50 नमक अच्छा है पर यदी नमक का स्वाद जाता रहे तो उसे किस से नमकीन करोगे। अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो। अध्याए 10 तलाग के विशेय इश्यू की शिक्षा एक फिर वह वहां से उठकर यहुदिया की सीमा में और यर्दन के पार आया। भीर उसके पास फिर इकठी हो गई और वह अपनी रीती के अनुसार उन्हें फिर उबदेश देने लगा। दो तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परीक्षा करने को उससे पूछा, क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे। तीन उसने उनको उत्तर दिया, मूसा ने तुम्हें क्या आग्या दी है। चार उन्होंने कहा, मूसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दी है। पांच लीशु ने उनसे कहा, तुम्हारे मन की कठोर्ता के कारण उसने तुम्हारे लिए यह आग्या लिखी। चह पर सृष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है। साथ इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा, आठ और वे दोनों एक तन होंगे, इसलिए वे अब दो नहीं पर एक तन है। नौ इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। दस घर में चेलों ने इसके विशे में उससे फिर पूछा। ग्यारह उसने उनसे कहा, जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवाह करे तो वह उस पहली के विरोध में व्यविचार करता है। तेरह फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वह उन पर हाथ रखे। पर चेलों ने उनको डाटा। 14 येशु ने यह देखकृद होकर उनसे कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्यूंकि परमेश्वर का राज्य ऐसों ही का है. 15 मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक के समान ब्रहन न करे, वह उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा. 16 और उसने उन्हें गोद में लिया, और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशीश दी. धनी युवक और अनंत जीवन 17 जब वह वहां से निकल कर मार्ग में जा रहा था, तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया, और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरू, अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करून? 18 जीशू ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यूं कहता है? कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर. 19 तू आग्याओं को तो जानता है, हत्या ना करना, व्यभिचार ना करना, चोरी ना करना, जूटी गवाही ना देना, छल ना करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना. 20 उसने उससे कहा, हे गुरू, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूँ. 21 उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है. जा, जो कुछ तेरा है, उसे बेचकर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले. 22 इस बात से उसके चहरे पर उदासी छा गई, और वह शोप करता हुआ चला गया, क्यूंकि वह बहुत धनी था. 23 लिश्यू ने चारों और देखकर अपने चेलों से कहा, धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है. 24 चेले उसकी बातों से अचम्भित हुए. इस पर लिश्यू ने फिर उनसे कहा, हे बाल को, जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है. 25 परमेश्वर के राज्य में धनवान के प्रवेश करने से वूट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है. 26 वे बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उद्धार हो सकता है? 27 यिश्व ने उनकी ओर देखकर कहा, मनुश्यों से तो यह नहीं हो सकता, परन्तुं परमेश्वर से हो सकता है, क्यूंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है. 28 पत्रस उससे कहने लगा, देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं. 29 येशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि ऐसा कोई नहीं, जिसने मीरे और सुसमाचार के लिए घर या भाईयों या बहिनों या माता या पिता या बाल बच्चों या खेतों को छोड़ दिया हो 31 पर बहुत से जो पहले हैं, पिछले होंगे, और जो पिछले हैं, वे पहले होंगे 32 वे यरूशलिम को जाते हुए मार्ग में थे, और ये इशु उनके आगे-ागे जा रहा था चेले अचम्वित थे और जो उसके पीछे-पीछे चलते थे, वे डरे हुए थे तब वे फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बाते कहने लगा, जो उस पर आने वाली थी 33 देखो, हम यरूशलिम को जाते हैं, और मनुश्य का पुत्र प्रधान याजकों और शास्त्रियों के हाथ पकरवाया जाएगा, और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे, और अन्य जातियों के हाथ में सौंपेंगे 34 वे उसको ठटों में उड़ाएंगे, उस पर थूकेंगे, उसे कोडे मारेंगे और उसे घात करेंगे, और तीन दिन के बाद वह जी उठेगा याकूब और युहन्ना की विनती 35 तब जब्दी के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा, हे गुरू, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुझ से मागे, वह तु हमारे लिए करे 36 उसने उनसे कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करून 37 उन्हों ने उससे कहा, हमें यहदे की तेरी महिमा में हम में से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे 38 उनसे कहा, तुम नहीं जानते की क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, क्या तुम पी सकते हो और जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, क्या तुम ले सकते हो 49 उन्होंने उससे कहा, हमसे हो सकता है येशु ने उनसे कहा, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, तुम पियोगे और जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, उसे लोगे 40 पर जिनके लिए तयार किया गया है, उन्हें छोड़ो और किसी को अपने दाहिने और अपने बाएं बैठाना मेरा काम नहीं 41 यह सुनकर दसों याकूब और यूहनना पर रिसी आने लगे 42 तो यह इशुने उनको पास बुलाकर उनसे कहा, तुम जानते हो कि जो अन्यजातियों के हाकिम समझे जाते हैं, वे उन पर प्रभुता करते हैं, और उनमें जो बड़े हैं, उन पर अधिकार जताते हैं 43 पर तुम में ऐसा नहीं है, वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वह तुम्हारा सेवक बने, 44 और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे, वह सब का दास बने 45 क्योंकि मनुश्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करें, और बहुतों की चुड़ोती के लिए अपना प्रान दे 46 वे यरीहों में आये, और जब वह और उसके चेले, और एक बड़ी भीर यरीहों से निकलती थी, तब तिमाई का पुत्र बरतिमाई, एक अंधा विखरी, सड़क के किनारे बैठा था 47 वह यह सुनकर की लिशु नासरी है, पुकार पुकार कर कहने लगा, हे दावद की संतान, लिशु मुझ पर दया कर 48 बहुतों ने उसे डाटा की चुप रहे, पर वह और भी पुकारने लगा, हे दावद की संतान, मुझ पर दया कर उन्चास तब येशु ने ठहर कर कहा उसे बुलाओ और लोगों ने उस अंधे को बुलाकर उससे कहा धार्जबांद उठ वह तुझे बुलाता है पचास वह अपना कपड़ा फेक कर शीग्र उठा और येशु के पास आया 51 इस पर येशु ने उससे कहा तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ अंधे ने उससे कहा हे रब्बी यह की मैं देखने लगूँ 52 येशु ने उससे कहा चला जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा कर दिया है वर तुरंट देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया अध्याए 11 यरूशलेम में विजय प्रवेश एक जब वे यरूशलेम के निकट जैतून पहाड़ पर बैत्वगे और बैतनियाह के पास आये तो उसने अपने चेलों में से दो को यह कह कर भिजा दो, समने के गाव में जाओ और उसमें पहुँचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा, बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल लाओ, तीन यदि तुमसे कोई पूछे, यह क्यूं करते हो तो कहना प्रभू को इसका प्रयोजन है और वह शीग्र उसे यहां भेज देगा चार उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया और खोलने लगे पांच उन्में से जो वहां खडे थे, कोई कोई कहने लगे, यह क्या करते हो, गधी के बच्चे को क्यूं खोलते हो छै जैसा इशू ने कहा था, वैसा ही उन्होंने उनसे कह दिया, तब लोगोंने उन्हें जाने दिया साथ उन्होंने बच्चे को येश्यू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वह उस पर बैठ गया आठ तब बहुतोंने अपने कपड़े मार्ग में बिछाय और औरोंने खेतों में से डालियां काट-काट कर फैला दी नौ जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे हुशाना धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है दस हमारे पिता दावद का राज्य जो आ रहा है धन्य है आकाश में होशाना, ग्यारह वह यरुशलिम पहुंचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तूओं को देखकर बारहों के साथ बैतनियाह गया क्योंकि सांच हो गई थी फाल रहे तंजीर का पेड़, बारह दूसरे दिन जब वे बैतनियाह से निकले तो उसको भूख लगी तेरह वर दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया की क्या जाने उसमें कुछ पाए, पर पत्तों को छोड़ कुछ ना पाया क्योंकि फल का समय न था 14 इस पर उसने उससे कहा, अब से कोई तेरा फल कभी न खाए, और उसके चेले सुन रहे थे, मंदिर से व्यापारियों का निकाला जाना 15 फिर वे यरूशलिम में आये, और वह मंदिर में गया, और वहाँ जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा, और सर्राफों के पिवे और कबूतर बेचने वालों की चौकियां उलत गी, 16 और मंदिर में से किसी को बरतन लेकर आने जाने न दिया 17 और उगदेश करके उनसे कहा, क्या यह नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकों की खोह बना दी है 18 यह सुनकर प्रधान याजक और शास्त्री उसके नाश करने का अफसर ढूंधने लगे क्यूंकि वे उससे डरते थे, इसलिए कि सब लोग उसके उगदेश से चकेत होते थे 19 सांज होते ही वे नगर से बाहर चले गए सूखे अंजीर के पेड़ से शिक्षा 20 फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सुखा हुआ देखा 21 पत्रस को वह बात स्मरन आई और उसने उससे कहा हे रब्बी, देख यह अंजीर का पेड़ जिसे तूने स्राप दिया था, सूख गया है 22 यिशु ने उसको उत्तर दिया, परमेश्वर पर विश्वास रखो 23 मैं तुमसे सच कहता हूँ की जो कोई इस पहार से कहे तू उखर जा, और समुद्र में जा पढ़, और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीती करे की जो कहता हूँ वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा 24 इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ की जो कुछ तुम प्रार्थना करके मानगो तू प्रतीती कर लो की तुम्हें मिल गया, और तुमहारे लिए हो जाएगा 25 और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी के प्रती कुछ विरोध हो तो क्षमा करो इसलिए कि तुम्हारा स्वर्ग या पिता भी तुम्हारे अप्राद क्षमा करे 26 और यदि तुम ख्षमाना करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है, तुम्हारा अप्राद ख्षमाना करेगा येशु के अधिकार पर प्राश्न 27 वे फिर यरूशलिम में आए, और जब वह मंदिर में टहल रहा था तो प्रधान याजक और शास्त्री और पुर्निये उसके पास आकर पूछने लगे 28 तु ये काम किस अधिकार से करता है और यह अधिकार तुझे किस ने दिया है कि तु ये काम करे 29 येश्यू ने उनसे कहा, मैं भी तुम से एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ 30 युहन्ना का बपतिस्मा क्या स्वर्प की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था मुझे उत्तर दो, 31 तब वे आपस में विवाद करने लगे कि यदी हम कहें स्वर्प की ओर से, तो वह कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतीती क्यों नहीं की 32 और यदी हम कहें, मनुश्यों की ओर से, तो लोगों का डर है, क्योंकि सब जानते हैं कि युहन्ना सच्मुच भविश्यद वक्ता था 33 अतह उन्होंने यीश्यों को उत्तर दिया, हम नहीं जानते लीश्यों ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ अध्याए बारह दुष्ट किसानों का दृष्टांत एक फिर वह दृष्टांतों में उनसे बाते करने लगा, किसी मनुश्य ने दाक की बारी लगाई और उसके चारों और बाड़ा बांधा, और रसका कुंट खोदा, और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठेका देकर परदेश चला गया दो फिर फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि किसानों से दाक की बारी के फलों का भाग ले तीन पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा और चूचे हाथ लोटा दिया चार फिर उसने एक और दास को उनके पास भेजा उन्होंने उसका सिर्फ ओर डाला और उसका अपमान किया पांच फिर उसने एक और को भेजा उन्होंने उसे मार डाला तब उसने और बहुतों को भेजा, उनमेंसे उन्होंने कुछ को पीटा और कुछ को मार डाला चेह अब एक ही रह गया था, जो उसका प्रिय पुत्र था, अंत में उसने उसे भी उनके पास यह सोचा कर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे साथ पर उनकिसानों ने आपस में कहा, यही तो वारिस है, आओ, हम इसे मार डालें, तब मीरास हमारी हो जाएगी आठवर उन्होंने उसे पकड़ कर मार डाला, और दाक की बारी के बाहर फेक दिया नौ, इसलिए दाक की बारी का स्वामी क्या करेगा, वह आकर उन किसानों का नाश करेगा, और दाक की बारी दूसरों को दे देगा दस, क्या तुमने पवित्र शास्त्र में यह वचन नहीं पड़ा, जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने का सिरा हो गया, ग्यारह यह प्रभू की ओर से हुआ, और हमारी दृष्टी में अद्भोत है बारह तब उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, क्यूंकि समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में यह द्रिश्टांत कहा है पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए कैसर को कर देना तेरह तब उन्होंने उसे बातों में फसाने के लिए कुछ फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा चौदह उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरू, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता क्योंकि तू मनुश्यों का मूम देख कर बाते नहीं करता परंतु परमेश्वर का मार्ग सच्चा इसे बताता है तो क्या कैसर को कर देना उच्चित है या नहीं पंद्रह हम दें या न दें उसने उनका कपट जानकर उनसे कहा मुझे क्यूं परखते हो एक दीनार मेरे पास लाओ कि मैं उसे देखूं सोलह वे ले आए और उसने उनसे कहा यह चाप और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का सत्रह लीश्यों ने उनसे कहा जो कैसर का है वह कैसर को और जो परमेश्वर का है परमेश्वर को दो तब वे उस पर बहुत अचंभा करने लगे पुनरुत्थान और विवाह 18 फिर सदूकियों ने भी जो कहते हैं कि मरे हुऊं का जी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा 19 हे गुरू, मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी से विवाह कर ले और अपने भाई के लिए वनशुत्पन करे 20 साथ भाई थे पहला भाई विवाह करके बिना संतान मर गया 21 तब दूसरे भाई ने उस स्त्री से विवाह कर लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी किया 22 और सातों से संतान ना हुई सब के पीछे वह स्त्री भी मर गई 23 अतर जी उठने पर वह उनमें से किस की पत्नी होगी क्योंकि वह सातों की पत्नी हो चुकी थी 24 लिशु ने उनसे कहा क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो कि तुम ना तो पवित्र शास्त्र ही को जानते हो और नहीं परमेश्वर की सामर्थ्य को 25 क्योंकि जब वे मरे हुँ में से जी उठेंगे तो वे न विवाह करेंगे और न विवाह में दिये जाएंगे पर ανतु स्वर्ग में दूतों के समान होंगे 26 मरे हुओं के जी उठने के विशय में क्या तुमने मूसा की पुस्तक में जाड़ी की कथा में नहीं पड़ा की परमेश्वर ने उससे कहा मैं अबराहम का परमेश्वर और इसहाग का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ 27 परमेश्वर मरे हुऊं का नहीं वरन जीवतों का परमेश्वर है अतर तुम बड़ी भूल में पड़े हो सबसे बड़ी आग्या 28 शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना और यह जानकर की उसने उन्हें अच्छी रीती से उत्तर दिया उससे पूछा सबसे मुख्य आग्या कौन सी है 29 शास्त्रियों ने उसे उत्तर दिया सब आग्याओं में से यह मुख्य है हे इस्राइल सुन प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है तीस और तू प्रभू अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धी से और अपनी सारी शक्ती से प्रेम रखना 31 और दूसरी यह है तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आग्या नहीं 32 शास्त्री ने उससे कहा हे गुरू, बहुत ठीक, तूने सच कहा कि वह एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं। तेंटीस और उससे सारे मन और सारी बुद्धी और सारे प्रान और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना और पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना सारे हुंबलियों और बलेदानों से बढ़कर है। चौतीस जब येशु ने देखा कि उसने समझ से उत्तर दिया, तो उससे कहा तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं। और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहसना हुआ। मसीह किसका पुत्र है। पैंतीस फिर येशु ने मंदिर में उद्देश करते हुए यह कहा, शास्त्री कैसे कहते हैं कि मसीह दावद का पुत्र है। 36 दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है, प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा, मेरे दाहिने बैठ, जब तक की मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों की पीवी न कर दून. 37 दाउद तो आप ही उसे प्रभू कहता है, फिर वह उसका पुत्र कहां से ठहरा. और भीर के लोग उसकी आनन से सुनते थे. शास्त्रियों से सावधान 38 उसने अपने उद्देश में उनसे कहा, शास्त्रियों से चौकस रहो, जो लंबे-लंबे चोगे पहिने हुए फिरना और बाजारों में नमसकार, 49 और आराधनलेों में मुख्य-मुख्य आसन और भोज में मुख्य-मुख्य स्थान भी चाहते हैं. 40-वे विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं. ये अधिक दंद पाएंगे. कंगाल विद्वा का दान 41-वह मंदिर के भंडार के सामने बैठ कर देख रहा था कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं और बहुत से धनवानों ने बहुत कुछ डाला. 42 इतने में एक कंगाल विद्वा ने आकर दो दमडियां, जो एक अधेले के बराबर होती हैं, डाली. 43 तब उसने अपने चेलों को पास बुलाकर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मंदिर के भंडार में डालने वालों में से इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़ कर डाला है. 44 क्योंकि सब ने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीवे का डाल दी है. अध्याय 13. मंदिर के विनाश की भविश्यद्वानी एक जब वह मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरू, देख, कैसे विशाल पत्थर और कैसे भव्य भवन है. दो लिश्यू ने उससे कहा, क्या तुम ये बड़े-बड़े भवन देखते हो, यहां पत्थर पर पत्थर भी बचाना रहेगा जो धाया न जाएगा. संकट और कलेश तीन जब वर जैतून के पहाड़ पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहनना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, चार, हमें बता कि ये बाते कब होंगी? और जब ये सब बाते पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिनह होगा? पांच लिश्यू उनसे कहने लगा, चौकस रहो की कोई तुम्हें न भर्माए. छे बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे. साथ जब तुम लड़ायां और लड़ायों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्यूंकि इनका होना अवश्य है, परंतु उस समय अंतना होगा. आठ क्यूंकि जाती पर जाती और राजय पर राजय चड़ाई करेगा. हर कहीं भूकंप होंगे और अकाल पढ़ेंगे. यह तो पीड़ाओं का आरम भी होगा. 9. परंतु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्यूंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौंपिंगे और तुम पंचायतों में पीते जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे, ताकि उनके लिए गवाही हो. 10. पर अवश्य है कि पहले सुसमाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए. 11. जब वे तुम्हें ले जाकर सौंपिंगे, तो पहले से चिंता ना करना की हम क्या कहेंगे, पर जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए वही कहना, क्यूंकि बोलने वाले तुम नहीं हो, पर अंतु पवित्रा आत्मा है. 12. बारह भाई को भाई और पिता को पुत्र घात के लिए सौंपिंगे, और बच्चे माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे. 13. और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा, उसी का उद्धार होगा. 13. जो छट पर हो, वह अपने घर से कुछ लेने को नीचे ना उत्रे और ना भीतर जाए. 16. और जो खेत में हो, वह अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लोटे. 17. उन दिनों में जो गर्भवती और दूद पिलाती होंगी, उनके लिए हाए हाए. 18. और प्रार्थना क या करो की यह जाड़े में न हो. 19. क्योंकि वे दिन ऐसे कलेश के होंगे की स्रिष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स्रिजी है, अब तक ना तो हुए और ना फिर कभी होंगे. 20. यदि प्रभू उन दिनों को ना घटाता, तो कोई प्रानी भी ना बचता, परंतु उन चुने हूँ के कारण जिनको उसने चुना है, उन दिनों को घटाया. 21. उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, मसीह यहाँ है, या देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, 22. क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्वर वक्ता उठ खड़े होंगे, और चिनह और पुत्र का पुनरागमन. 24. उन दिनों में, उस कलेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, 25 और आकाश से तारागन गिरने लगेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाए जाएंगी. 26. तब लोग मनुश्य के पुत्र को बड़ी सामर्थय औ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे. 27. उस समय वह अपने दूतों को भेज कर, पृत्वी के इस छोर से आकाश के उस छोर तक, चारों दिशाओं से अपने चुने हुए लोगों को इकठा करेगा. 28. अंजीर के पेड़ का उदाहरन 29. परंतु मेरी बाते कभी न टलेंगी. 30. जागते रहो 32. उस दिन या उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता, ना स्वर्प के दूत और ना पुत्र, परंतु के वलपिता. 33. देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्यूंकि तुम नहीं जानते की वह समय कब आएगा. 34. यह उस मनुष्य की सीदशा है, जो पर्देश जाते समय अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम बता दे, और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे. 35. इसलिए जागते रहो, क्यूंकि तुम नहीं जानते की घर का स्वामी कब आएगा, सांच को या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को. 36. ऐसा नहीं की वह अचानक आकर तुम्हे सोते पाए. 37 और जो मैं तुमसे कहता हूँ, वही सबसे कहता हूँ, जागते रहो. अध्याय 14. येश्यू के विरुद्ध शड्यंत्र. एक दो दिन के बाद फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था. प्रधान याजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे कि उसे कैसे चल से पकड़ कर मार डालें. दो परंतु कहते थे, पर्व के दिन नहीं, कहीं इसा ना हो की लोगों में बलवा मचे. बैतनिया हमें येश्यू का अभ्यंजन. तीन जब वह बैतनिया हमें शमौन कोडी के घर भूजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री संग मरमर के पात्र में जटामांसी का बहमूल्य शुधर इत्र लेकर आई, और पात्र तोड़कर इत्र को उसके सिर पर उंडिला. चार परंतु कोई-कोई अपने मन में रिसिया कर कहने लगे, इस हित्र का क्यूं सत्यानाश किया गया? पांच क्यूंकि ये हित्र तो तीन सो दीनार से अधिक मूल्य में बेचा जाकर कंगालों में बांटा जा सकता था, और वे उसको जिड़कने लगे. चेह येशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यूं सताते हो? उसने तो मेरे साथ भलाई की है. साथ कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, और तुम जब चाहो तब उनसे भलाई कर सकते हो, पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा. आठ जो कुछ वह कर सकी, उसने किया, उसने मेरे गाड़े जाने की तयारी में पहले से मेरी देह पर रित्र मला की है. नौ मैं तुम से सच कहता हूं की सारे जगत में जहां कहीं सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी. यहुदा का विश्वास खात दस तब यहुदा इस कर्योती जो बारह में से एक था, प्रधान याजकों के पास गया की उसे उनके हाथ पकड़वा दे. ग्यारह विए यह सुनकर आनंदित हुए और उसको रुप्य देना स्वीकार किया और वह अफसर ढूंधने लगा कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे. चेलों के साथ फसर का अंतिम भोज बारह अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, जिसमें वे फसर का बलिदान करते थे, उसके चेलों ने उससे पूछा, तू कहां चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें. तेरह उसने अपने चेलों में से दो को यह कहकर भेजा, नगर में जाओ, और एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे हो लेना, चौदह और वर जिस घर में जाए, उस घर के स्वामी से कहना, गुरू कहता है कि मेरी पाहुनशाला जिसम में अपने चेलों के साथ फसह खाऊन कहा है, पंद्रह वह तुम्हें एक सजी सजाई, और तैयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा, वहां हमारे लिए तैयारी करो, सोलर चेले निकल कर नगर में आये, और जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, और फसह तैयार क सत्रह जब सांच हुई, तो वह बारहों के साथ आया, अठारह जब वे बैठे भोजन कर रहे थे, तो येशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकरवाएगा, उन्नीस उन पर उदासी छा गई और वे एक एक कर के उससे कहने लगे, क्या वह मैं हूँ, बीस उसने उनसे कहा, वह बारहों में से एक है, जो मेरे साथ ठाली में हाथ डालता है, एक्कीस क्योंकि मनुश्य का पुत्र तो, जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परंतु उस मनुश्य पर हाई जिसके द्वारा पुषिश मान कर तोड़ी, और उन्हें दी, और कहा, लो, यह मेरी दे है, तेईस फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया, और उन्हें दिया, और उन सबने उसमें से पिया, चौबीस और उसने उनसे कहा, यह वाचा का मेरा वहलहु है, जो बहुतों के लिए बाहाया जा 25 में तुमसे सच कहता हूं की दाख का रस उस दिन तक फिर कभी न पियूंगा, जब तक परमेश्वर के राज्य में नया न पियूंग, 26 फिर वे भजन गाकर बाहर जैतून के पहार पर गए, पत्रस के इनकार की भविश्यद्वानी, 27 तब लिश्यू ने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाऊगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा, और भेरें तितर बितर हो जाएंगी, 28 परंतु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा, 29 पत्रस ने उससे कहा, यदी सब ठोकर खाएं तो खाएं, पर मैं ठोकर नहीं तीस इशु ने उससे कहा, मैं तुझ से सच कहता हूं कि आज ही इसी रात को मुर्ब के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मुझ से मुकर जाएगा, 31 पर उसने और भी जोर देकर कहा, यदी मुझे तेरे साथ मरना भी पढ़े, तो भी मैं तेरा इंकार कभी न कर इसी प्रकार और सब ने भी कहा, गत्समनी में प्रार्थना, 32 फिर वे गत्समनी नामक एक जगह में आये, और उसने अपने चेलों से कहा, यहां बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करून, 33 और वह पत्रस और याकूब और युहनना को अपने साथ ले गया, और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा, 34 और उनसे कहा, मेरा मन बहुत उदास है, यहां तक कि मैं मरने पर हूँ, तुम यहां ठहरो, और जागते रहो 35 और वह थोड़ा आगे बढ़ा और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा कि यदी हो सके तो यह घड़ी मुझ पर से टल जाए, 36 और कहा, हे अबबा, हे पिता, तुझ से सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा न 38 जागते और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में न पढ़ो, आत्मा तो तैयार है, पर शरीर दुर्बल है, 49 और वह फिर चला गया और उन्हीं शब्दों में प्रार्थना की, 40 फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें, 41 फिर तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और विश्राम करो, बस, घड़ी आ पहुची, देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, 42 उठो, चलें, देखो, मेरा पकड़वाने वाला निकटा पहुच से एक बड़ी भीर लेकर तुरंता पहुचा, जो तलवारें और लाठियां लिये थी, 44 उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें यह पता दिया था कि जिसको मैं चूमू वही है, उसे पकड़कर यत्म से ले जाना, 45 वहाया, और तुरंत उसके पास जाकर कहा, हे रब्बी, और उसको बहुत चूमा, 46 तब उन्होंने उस पर हाथ डाल कर उसे पकड़ लिया, 47 उन्मे से जो पास खड़े थे, एक ने तलवार खींच कर महायाजक के दास पर चलाए, और उसका कान उड़ा दिया, 48 ईश्यू ने उनसे कहा, क्या तुम दाकुद जानकर मुझे पकड़ पूरी हो, 50 इस पर सब चेले उसे छोड़ कर भाग गये, 51 जवान अपनी नंगी देह पर चादर उड़े हुए उसके पीछे हो लिया, और लोगों ने उसे पकड़ा, 52 पर वह चादर छोड़ कर नंगा भाग गया, महासभा के सामने लीश्यू, तिरपन फिर वे लीश्यू और पुर्निय और शास्त्री उसके यहां इकठे हो गए, 54 पत्रस दूर ही दूर उसके पीछे-पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैट कर आग तापने लगा, 55 प्रधान याजक और सारी महासभा इश्यू को मार डालने के लिए उसके विर उद्ध यह जूठी गवाही दी, 58 हमने इससे यह कहते सुना है, मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को धा दूंगा, और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा, जो हाथ से ना बना हो, 69 इस पर भी उनकी गवाही एक सी न निकली, 60 तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर यि क्या तू उस परमधन्य का पुत्र मसी है, 62 हीशु ने कहा, मैं हूँ, और तुम मनुष्य के पुत्र को सर्वशक्तिमान की दाहिनी और बैठे, और आकाश के बादलों के साथ आते देखोगे, 63 तब महायाजक ने अपने वस्त्रफ आड़कर कहा, अब हमें गवाहों का और क्या प्रयोजन है, 64 तुमने यह निंदा सुनी, तुम्हारी क्या राय है, उन सब ने कहा कि यह वद के योग्य है, 65 तब कोई तो उस पर थूपने, और कोई उसका मूँ ढाकने और उसे घूंसे मारने, और उससे कहने लगे, भविश्यद्वार नी कर, और प्यादों ने उ प्याग तापते देख, उसे टक-टकी लगा कर देखा और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी येश्यू के साथ था, 68 वह मुकर गया, और कहा, मैं नहीं जानता और नहीं समझता हूं कि तू क्या कह रही है, फिर वह बाहर डैवरी में गया, और मुर्ग ने बांग दी, 79 व कहा, निश्चे तू उनमें से एक है, क्योंकि तू गलीली भी है, 71 तब वह दिखकारने और शपत खाने लगा, मैं उस मनुष्य को, जिसकी तुम चर्चा करते हो, नहीं जानता, 72 तब तुरंत दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी, पत्रस को वह बात जो लीश्यू ने उस एक भोर होते ही तुरंत प्रधान याजकों, पुरनियों और शास्त्रियों ने वरन सारी महासभा ने सलाह करके यीश्यू को बंधवाया, और उसे ले जाकर पिलातुस के हाथ सौंप दिया दो पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहुदियों का राजा है? उसने उसको उत्तर दिया, तू आप ही कह रहा है तीन प्रधान याजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे चार पिलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू कुछ उत्तर नहीं देता, देखे तुझ पर कितनी बातों का दोश लगाते हैं पांच ईश्यू ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया, यहां तक की पिलातुस को बड़ा आश्चर्या हुआ मृत्यु दंद की आग्या चेह पिलातुस उस पर्व में किसी एक बंदी को जिसे वे चाहते थे, उनके लिए छोड़ दिया करता था साथ बरब्बा नाम का एक मनुष्य उन बलवायों के साथ बंदी था, जिन्होंने बलवे में हत्या की थी आठ और भीर उपर जाकर उससे विनती करने लगी, कि जैसा तू हमारे लिए करता आया है वैसा ही कर नौ पिलातुस ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दून दस क्योंकि वह जानता था कि प्रधान याजकों ने उसे डाह से पकरवाया था ग्यारह परंतु प्रधान याजकों ने लोगों को उभारा की वह बरबाही को उनके लिए छोड़ दे बारह यह सुन पिलातुस ने उनसे फिर पूछा तो जिसे तुम यहुदियों का राजा कहते हो उसको मैं क्या करून तेरह वे फिर चिल्लाए उसे क्रूस पर चड़ा दे चौदह पिलातुस ने उनसे कहा क्यूं इसने क्या बुराई की है परंतु वे और भी चिल लाए उसे क्रूस पर चड़ा दे 15 तब पिलातुस ने भील को प्रसन करने की इच्छा से बरब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और येश्यू को कोड़े लगवा कर सौंप दिया की क्रूस पर चड़ाया जाए सेनिकों द्वारा लिश्यू का अपमान 16 सेनिक उसे किले के भीतर के आंगन में ले गए जो प्रीटोरियू कहलाता है और सारी पल्टन को बुलालाए 17 तब उन्होंने उसे बैंजनी वस्त्र पहिनाया और कांटों का मुकुट गूंथ कर उसके सिर पर रखा 18 और यह कहकर उसे नमस्कार करने लगे यहुदियों के राजा नमस्कार 19 वे उसके सिर पर सरकंडे मारते और उस पर थूकते और घुटने टेक कर उसे प्रणाम करते रहे 20 जब वे उसका ठट्था कर चुके तो उस पर से बैंजनी वस्त्र उतार कर उसी के कपड़े पहिनाये और तब उसे क्रूस पर चड़ाने के लिए बाहर ले गए 21 सिकंदर और रूफुस का पिता शमौन एक कुरिनी मनुष्य जो गाव से आ रहा था उधर से निकला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा की उसका क्रूस उठा ले चले 22 वे लीश्यू को गुलगुता नामक जगह पर जिसका अर्थ खोपड़ी की जगह है लाए 23 वहां उसे मुर मिला हुआ दाखरस देने लगे परंतु उसने नहीं लिया 24 तब उन्होंने उसको क्रूस पर चड़ाया और उसके कप्टों पर चिथियां डालकर की किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया 25 और एक पहर दिन चड़ाया था जब उन्होंने उसको क्रूस पर चड़ाया 26 और उसका दोशपत्र लिखकर उसके उपर लगा दिया गया की यहुदियों का राजा 27 उन्होंने उसके साथ दो डाकू, एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाईी और क्रूस पर चड़ाए 28 तब पवित्र शास्त्र का वह वचन की वह प्राधियों के संद गिना गया, पूरा हुआ 29 और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और यह कहकर उसकी निंदा करते थे, वा मंदिर के धाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले 31 इसी रीती से प्रधान याजक भी, शास्त्रियों समेत, आपस में ठटे से कहते थे, इसने औरों को बचाया, पर अपने को नहीं बचा सकता 32 इसराइल का राजा, मसीह, अब क्रूस पर से उतर आये की हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ खुरूसों पर चड़ाए गए थे, वे भी उसकी निंदा करते थे लीश्यों का प्राण त्यागना 33 दोपहर होने पर सारे देश में अंधियारा चा गया, और तीसरे पहर तक रहा 34 दीसरे पहर लीश्यों ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा इलोई, इलोई, लमाशबक्तनी जिसका अर्थ यह है, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तुने मुझे क्यों छोड़ दिया 35 जो पास खड़े थे, उनमें से कुछ ने यह सुनकर कहा देखो, वह अलियाह को पुकारता है 36 और एक ने दोड़कर स्पंज को सिरके में दुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा ठहर जाओ, देखें, अलियाह उसे उतारने के लिए आता है की नहीं 37 तब येशु ने बड़े शब्द से चिल्ला कर प्राण छोड़ दिये 38 और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फटकर दो टुकड़े हो गया 49 जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था, जब उसे यू चिल्ला कर प्राण छोड़ते हुए देखा तो उसने कहा सच्मुच यह मनुश्य, परमेश्वर का पुत्र था 40 कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी, उनमें मरियम मगदलीनी, छोटे याकूब और योसिस की माता मरियम, और सलोमी थी 41 जब वह गलेल में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवाठहल किया करती थी, और अन्य बहुत सी स्त्रियां भी थी, जो उसके साथ यरूशलिम में आई थी 42 जब संधिया हो गई तो इसलिए की तयारी का दिन था, जो सबत के एक दिन पहले होता है, 43 अरुमतिया का रहने वाला यूसुफ आया, जो महासभा का सदस्य था और आप भी परमेश्वर के राज्य की बार्जोहता था वह हियाव करके पिलातुस के पास गया और लीश्यू का शव मांगा 44 पिलातुस को आश्चर्य हुआ कि वह इतने शीग्र मर गया, और उसने सूबेदार को बुला कर पूछा क्या उसको मरे हुए देर हुई 45 जब उसने सूबेदार के द्वारा हाल जान लिया, तो शव यूसुफ को दिला दिया 46 तब उसने मलमल की एक चादर मोल ली, और शव को उतार कर उस चादर में लपेटा, और एक कब्र में जो चटान में खोदी गई थी रखा, और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुरका दिया 47 मरियम मगदलीनी और योसिस की माता मरियम देख रही थी कि वह कहां रखा गया है अध्याय सोला, यीशु का पुनरुत्थान एक जब सबत का दिन बीट गया, तो मरियम मगदलीनी और याकूप की माता मरियम और सलोमी ने सुगंदित वस्तुए मोली की आकर उस पर मलें दो सबताह के पहले दिन बड़े भोर जब सूरज निकला ही था, वे कबर पर आएं, तीन और आपस में कहती थी, हमारे लिए कबर के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा चार जब उन्होंने आँख उठाई, तो देखा की पत्थर लुड़का हुआ है वह बहुत ही बड़ा था पांच कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहिने हुए दाहिनी और बैठे देखा, और बहुत चकित हुई चे उसने उनसे कहा, चकित मत हो, तुम येशु नासरी को, जो क्रूस पर चड़ाया गया था, डून्टी हो वर जी उठा है, यहां नहीं है, देखो, यही वह स्थान है, जहां उन्होंने उसे रखा था साथ परंतु तुम जाओ, और उसके चेलों और पत्रस से कहो कि वह तुम से पहले गलील को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था, तुम वही उसे देखोगे आठ और वे निकल कर कबर से भाग गई, क्यूंकि कंप्पी और घबराहत उन पर च्छा गई थी, और उन्होंने किसी से कुछ न कहा, क्यूंकि डरती थी मरियम मगदलीनी को येशू का दिखाए देना नौ सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वह जी उठकर पहले पहल मरियम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माय निकाली थी, दिखाए दिया दस उसने जाकर येशू के साथियों को जो शोक में दूबे हुए थे और रो रहे थे, समाचार दिया ग्यारा उन्होंने ये सुनकर की वह जीवित है और उसने उसे दिखा है, प्रतीती ना की दो चेलों को येशू का दिखाए देना बारा इसके बाद वह दूसरे रूप में उनमें से दो को जब वे गांव की ओर जा रहे थे, दिखाए दिया तेरह उन्होंने भी जाकर दूसरों को समाचार दिया, परंतु उन्होंने उनकी भी प्रतीती न की ग्यारा हों को येशू का दिखाए देना चोदह पीछे वह उन ग्यारा हों को भी, जब वे भूजन करने बैठे थे दिखाए दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोर्ता पर उलाहना दिया, क्यूंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था, इन्होंने उनकी प्रतीती न की थी. पंद्रह और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर सारी स्रिष्टी के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो. सोलल जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उद्धार होगा, परंतु जो विश्वास ना करेगा वल दोशी ठहराया जाएगा, सत्रह विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे की वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे, नही नही भाशा अठारह सापों को उठा लेंगे और यदि वे प्राणनाशिक वस्तू भी पी जाएं तो भी उनकी कुछ हानी न होगी, वे बीमारों पर हाथ रखेंगे और वे चंगे हो जाएंगे लीश्यू का स्वर्गा रोहन उन्नीस प्रभु येश्यू उनसे बाते करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी और बैट गया बीस और उन्होंने निकाल कर हर जगह प्रचार किया और प्रभू उनके साथ काम करता रहा और उन चिहनों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को द्रिड करता रहा आमीन